हेलो दोस्तों, तो हम अपनी जीके जीएस की सीरीज़ में Railway Group D के पे जीके जीएस के सवाल कर रहे थे जो 2018 पेपर हुए हैं। तो अभी तक हम ये 2018 वाले जो पेपर है ग्रुप डी के, उसमें पाँच पार्ट पूरे कर चुके हैं और आज हम पार्ट सिक्स कर रहे हैं। तो आइए हम सबसे पहले सोलह तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। तो सबसे पहला सवाल है, यदि एक वस्तु दोनों सिरों से पकड़कर खींची जाती है तो उस पर लागू बल को क्या कहा जाता है? तो यदि एक वस्तु दोनों सिरों से पकड़कर खींची जाती है तो उस पर लागू बल को खिंचाव कहा जाता है। ओजोन का आणविक द्रव्यमान कितना होता है? तो ओजोन का आणविक द्रव्यमान 48 यूनिट है। किसका सामान्य सूत्र C N H two N plus two है? तो एल्केन, एल्केन का फॉर्मूला होता है C N H two N plus two. शुक्रवाहिका सामान्य मार्ग के निर्माण के लिए मूत्राशय से होकर आने वाली नलिका के साथ जुड़ी होती है, जिसे क्या कहा जाता है? तो शुक्रवाहिका सामान्य मार्ग के निर्माण के लिए मूत्रा, मूत्राशय से होकर आने वाली नलिका के साथ जुड़ी होती है, जिसे मूत्र मार्ग कहा जाता है। कौन सा एक संक्रमण धातु नहीं है? तो एन पी एक संक्रमण धातु नहीं है। सी ए ओ का सूत्र का इकाई द्रव्यमान कितना होता है? तो सी ए ओ यानी कैल्शियम ऑक्साइड का सूत्र का इकाई द्रव्यमान छप्पन होता है। ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में किस धातु के यौगिकों का उपयोग किया जाता है? तो ब्लैक एंड वाइट फोटो में ए जी यानी पारा धातु के और यौगिकों का उपयोग किया जाता है। धातु का वह गुण क्या है जिसके कारण उसे तार के रूप में ढाला जा सकता है? तो धातु का वह गुण तन्यता कहलाता है जिसके कारण उसे तार के रूप में ढाला जा सकता है। सामान्य रूप से एक कौन सी अभिक्रिया को क्षार प्लस अम्ल से बनकर लवण प्लस जल के रूप में लिखा जा सकता है? तो उदासीनीकरण अभिक्रिया को क्षार प्लस अम्ल से बनकर लवण प्लस जल के रूप में लिखा जा सकता है। प्रत्येक न्यूरॉन एक साइटोनन यानी सेल बॉडी से निर्मित होता है जिसमें से कई छोटी छोटी शाखाएँ निकली होती हैं, जिन्हें क्या कहा जाता है? तो प्रत्येक न्यूरॉन एक साइटोनन सेल बॉडी से निर्मित होता है जिसमें से कई छोटी छोटी शाखाएँ निकली होती हैं, जिन्हें धूमिकाएँ कहते हैं। यदि एक बंदूक से गोली चलाई जाती है और बंदूक पीछे की ओर आती है तो बंदूक की गतिज ऊर्जा गोली से कितनी होगी? तो यदि एक बंदूक से गोली चलाई जाती है और बंदूक पीछे की ओर आती है तो बंदूक की गतिज ऊर्जा गोली से कम होगी। उत्प्रेक उत्क्षेप बटे क्षेत्रफल किसके बराबर होता है? तो उत्पेक्ष उत्क्षेप बटे क्षेत्रफल जो है वो दाब यानी प्रेशर के बराबर होता है।
आइए हम सोलह तारीख के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, कौन सा जानवर बहुत कमज़ोर विकसित बच्चों को जन्म देते हैं? तो कंगारू कंगारू बहुत कमज़ोर विकसित बच्चों को जन्म देते हैं। एक चींटी के डंक में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो एक चींटी के डंक में फॉर्मिक एसिड, जिसे हम मिथेनॉइक एसिड भी कहते हैं, यह पाया जाता है। उत्तल दर्पण की फोकस लंबाई कैसी होती है? तो उत्तल दर्पण की फोकस लंबाई धनात्मक यानी पॉजिटिव होती है। अणु का गठन करने वाले परमाणुओं की संख्या को इसके किसके रूप में जाना जाता है? तो अणु का गठन करने वाले परमाणुओं की संख्या को इसके परमाणुकता के रूप में जाना जाता है। आधुनिक आवर्त सारणी के समूह किसमें सभी तत्व गैस हैं? तो आधुनिक आवर्त सारणी के समूह 18 में सभी तत्व गैस हैं। तांबा धातुओं का उपयोग किसको बनाने के लिए किया जाता है? तो तांबा धातुओं का उपयोग विद्युत तार को बनाने के लिए किया जाता है। किसने पदार्थ की प्रकृति के बारे में बुनियादी सिद्धांत प्रदान किया? तो जॉन डाल्टन ने पदार्थ की प्रकृति के बारे में बुनियादी सिद्धांत प्रदान किया। ध्वनि किस माध्यम में चलती है और हमारे कानों तक पहुंचकर हमें ध्वनि का संवेदन प्रदान करती है? तो ध्वनि हवा के माध्यम में चलती है और हमारे कानों तक पहुंचकर हमें ध्वनि का संवेदन प्रदान करती है। इकाई समय में किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को क्या कहा जाता है? तो इकाई समय में किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को औसत गति कहा जाता है। किस, कौन से दोनों में स्थिति में एक अविलंबित किरण, आपतित किरण और परावर्तित किरण सभी एक ही सतह पर होते हैं? तो आप आवर्तन और परावर्तन दोनों में स्थिति में एक अभिलंबित किरण, आपतित किरण और परावर्तित किरण सभी एक ही सतह पर होते हैं। कौन सा अम्ल पादप हार्मोन वृद्धि रोकता है? तो एब्सिसिक अम्ल पादप हार्मोन वृद्धि रोकता है। एक इलेक्ट्रॉन में कितने आवेश होते हैं? तो एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन कैसा आवेश होता है जिसमें एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कार्बन होते हैं। तो एक इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक आवेश का होता है जिसमें एक दशमलव छः गुणा दस की पावर उन्नीस कार्बन होते हैं। कौन सा बीजाणु निर्मित द्वारा उत्पन्न होता है? तो राइजोपस जो है वो बीजाणु द्वारा निर्माण उत्पन्न होता है। आइए हम सोलह तारीख के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला, रक्त में क्या नहीं होते हैं? तो रक्त में तंतु बंध नहीं होते हैं। परमाणु क्रमांक कौन सा है वाला एक तत्व नीचे दिए गए पैंतीस परमाणु क्रमांक के तत्व के समान विशेषता रखेगा? तो परमाणु क्रमांक सत्रह सत्रह वाला एक तत्व नीचे दिए गए पैंतीस परमाणु क्रमांक के तत्व के समान विशेषता रखेगा।
जिन अंगों की मूल संरचना भिन्न होती है लेकिन दिखने में एक जैसे होते हैं और उनके कार्य भी समान होते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो जिन अंगों की मूल संरचना भिन्न होती है लेकिन दिखने में एक जैसे होते हैं और उनके कार्य भी समान होते हैं, उन्हें समरूप अंग कहा जाता है। जब दो समान बल किसी पिंड पर एक दूसरे की विरुद्ध दिशा में प्रयुक्त होते हैं तो पिंड पर प्रयुक्त होने वाला कुल बल कितना कैसा होगा? तो जब दो समान बल किसी पिंड पर एक दूसरे की विरुद्ध दिशा में प्रयुक्त होते हैं तो पिंड पर प्रयुक्त होने वाला कुल बल शून्य होगा। एक वृत्ताकार पथ में स्थिर गति वाले पिंड की गति को समान क्या कहा जाता है? तो एक वृत्ताकार पथ में स्थिर गति वाले पिंड की गति को समान वृत्तीय गति कहा जाता है। वस्तुओं में कंपन होने पर क्या उत्पन्न होता है? तो वस्तुओं में कंपन होने पर ध्वनि उत्पन्न होती है। जब लोहे की फाइलिंग में हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिलाया जाता है तब क्या तैयार होता है? तो जब लोहे की फाइलिंग में हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिलाया जाता है तब हाइड्रोजन गैस और लोह क्लोराइड तैयार होता है। किसमें कोशिका विभाजन को प्रोत्साहित करता है? तो साइटोकाइनिन जो है वो कोशिका विभाजन को प्रोत्साहित करता है। जल में अम्ल के मिश्रण को क्या कहा जाता है जिसके परिणामस्वरूप प्रति इकाई आयतन में आयनों की सांद्रता में कमी हो जाती है? तो जल में अम्ल के मिश्रण को तनुकरण कहा जाता है जिसके परिणामस्वरूप प्रति इकाई आयतन में आयनों की सांद्रता में कमी हो जाती है। किसको ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है? तो ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जाता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। आइए अब हम बाईस तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी की खोज किसने की थी? तो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी की खोज हेनरी कैवेंडिश ने की थी। सोडियम को किसमें संग्रहित किया जाता है? तो सोडियम को मिट्टी के तेल में संग्रहित किया जाता है। किसी यौगिक की सबसे छोटी संभव इकाई को क्या कहा जाता है? तो किसी यौगिक की सबसे छोटी संभव इकाई को अणु यानी एटम कहा जाता है। गुरुत्वाकर्षण द्वारा तैयार किया गया कार्य वस्तु की आरंभिक और अंतिम अवस्थाओं की किस पर निर्भर करता है? तो गुरुत्वाकर्षण द्वारा तैयार किया गया कार्य वस्तु की आरंभिक और अंतिम अवस्थाओं की ऊर्ध्वाधर ऊंचाइयों के अंतर पर निर्भर करता है। जब पौधे के भाग की वृद्धि या गति प्रकाश की अनुपस्थिति में होती है तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो जब पौधे के भाग की वृद्धि या गति प्रकाश की अनुपस्थिति में होती है तो इस प्रक्रिया को ऋणात्मक प्रकाशानुवर्तन कहा जाता है।
आप आधुनिक आवर्त सारणी में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ तीन वाले तत्व किसमें पाए जाएँगे? तो आप आधुनिक आवर्त सारणी में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ तीन वाले तत्व तीसरे आवर्त में पाएँगे। समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखने वाले ग्राफ को क्या क्या कहा जाता है? तो समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को वेग समय ग्राफ कहा जाता है। किसी मिश्र धातु की एक धातु यदि मरकरी है तो वह धातु क्या क्या कहलाएगी? तो यदि किसी मिश्र धातु की एक धातु यदि मरकरी है तो वह धातु अमलगम कहलाएगी। किसके दहन से N2 और S ऑक्साइड का निर्माण होता है? तो कोयले और पेट्रोलियम के दहन से N2 और S ऑक्साइड का निर्माण होता है। CO2 के 10 मोल्स का द्रव्यमान कितना होता है? तो CO2 के 10 मोल्स का द्रव्यमान 440 होता है। शक्ति की एसआई इकाई क्या है? तो शक्ति की एसआई इकाई वाट है। लोहे की कील का घनत्व पानी के घनत्व से कैसा होता है? तो लोहे की कील का घनत्व पानी के घनत्व से अधिक होता है, इसीलिए वह उसमें डूब जाती है। आइए हम बाईस तारीख के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, पांचवें आवर्त में अति धात्विक तत्व कौन सा है? तो पांचवें आवर्त में अति धात्विक तत्व रुबिडियम है। Pb plus C U C L two से बनी रिएक्शन है P B C L two plus C U की दी गई समीकरण किस अभिक्रिया का एक उदाहरण है? तो ये अभिक्रिया जो है वो विस्थापन अभिक्रिया है, इसमें सी एल टू का विस्थापन हो गया है, सी यू के बाद पी बी के पास पहुँच गई है। सहसंयोजी बॉन्डेड अणुओं में निम्न गलनांक और क्वथनांक बिंदु होते हैं क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर बल कैसे होते हैं? तो सहसंयोजी बॉन्डेड अणुओं में निम्न गलनांक और क्वथनांक बिंदु होते हैं क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर बल जो है वो इसमें कमज़ोर होते हैं। जब किसी पिंड को विषुवत रेखा से उत्तर और दक्षिण ध्रुवों पर ले जाया जाता है तो उसका भार में क्या होता है? तो जब किसी पिंड को विषुवत रेखा से उत्तर और दक्षिण ध्रुव पर ले जाया जाता है तो उसका भार जो है वो बढ़ जाता है। सापेक्ष घनत्व पदार्थ का घनत्व पानी का घनत्व किसके बराबर होता है? तो सापेक्ष घनत्व पदार्थ का घनत्व या जो है पदार्थ का घनत्व बटे पानी का घनत्व के बराबर होता है। किसका रासायनिक सूत्र N A two S O four है? तो सोडियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र N A two S O four है। ब्रायोफाइट्स की निचली बाह्य त्वचा, जिसे हम एपिडर्मल कहते हैं, कोशिकाओं से बढ़ने वाली उभार को क्या कहा जाता है? तो ब्रायोफाइट्स की निचली बाह्य त्वचा कोशिकाओं से बढ़ने वाले उभार को राइजोइड कहा जाता है।
एक किलोग्राम मीटर सेकंड की पावर माइनस टू किसके बराबर होता है? तो ये एक न्यूटन के बराबर होता है। टेल्क खनिज सबसे कैसा होता है? तो टेल्क खनिज सबसे नरम होता है। किसमें मूत्राशय से आने वाली ट्यूब के साथ एकजुट होता है ताकि मूत्रमार्ग नामक एक आम मार्ग बन सके? तो वास डिफरेंस जो है वो मूत्राशय से आने वाली ट्यूब के साथ एकजुट होता है ताकि मूत्रमार्ग नामक एक आम मार्ग बन सके। हड्डियाँ एक कैसी उत्तक है? तो हड्डियाँ एक संयोजी उत्तक हैं। सी सिक्स एच फोर्टीन में क्या होता है? तो सी सिक्स एच फोर्टीन में पाँच समावयी यानी आइसोमर्स होते हैं। मानव मस्तिष्क का ग्राम में वजन कितना होता है? तो मानव मस्तिष्क का ग्राम में वजन 1200 से 1400 ग्राम होता है। आइए हम बाईस तारीख के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, पेरेनकाइमा, कोलेनकाइमा और स्क्लेरेनकाइमा साधारण स्थायी ऊतकों के कितने प्रकार हैं? तो पेरेनकाइमा, कोलेनकाइमा और स्क्लेरेनकाइमा साधारण स्थायी ऊतकों के तीन प्रकार हैं। यदि संवेग और वेग दिया हो तो द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त सूत्र क्या होगा? तो यदि संवेग और वेग दिया हो तो द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त सूत्र होगा एम बटे वी, यानी कि संवेग बटे वेग। पर प्रजनन तंत्र के किसमें मुख्य अनुवांशिक सामग्री पाई जाती है? तो प्रजनन तंत्र के शुक्राणु अंग में मुख्य अनुवांशिक सामग्री पाई जाती है। पौधे के किसी अंग की वृद्धि या गति जब किसी विशिष्ट उद्दीपक की ओर होती है तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो पौधे के किसी अंग की वृद्धि या गति जब किसी विशिष्ट उद्दीपक की ओर होती है तो इस प्रक्रिया को धनात्मक अनुवर्तन कहा जाता है। वे आवृत्ति पौधे जिनके बीजों में दो बीजी होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो वे आवृत्ति पौधे जिनके बीजों में द्विबीजपत्र होते हैं उन्हें द्विबीजपत्री का पौधों कहा जाता है। कार्य करने की गति क्या कहलाती है? तो कार्य करने की गति शक्ति कहलाती है। तेरह और इकतीस परमाणु संख्याओं वाले तत्व तत्वों का युग्म किस किस समूह से संबंधित होता है? तो तेरह और इकतीस परमाणु संख्याओं वाले तत्वों का युग्म समान समूह से संबंधित होता है। किसने आधुनिक आवर्त सारणी प्रस्ताव दिया? तो मोस्ले, हेनरी मोस्ले ने आधुनिक आवर्त सारणी प्रस्ताव दिया। किसके द्वारा किया गया कार्य उस पथ पर जिस पर वस्तु गतिमान है पर निर्भर नहीं करता? तो गुरुत्व गुरुत्व यानी ग्रेविटी द्वारा किया गया कार्य उस पथ पर जिस पथ पर वह वस्तु गतिमान है पर निर्भर नहीं करता।
किसके द्वारा मुकुलन द्वारा प्रजनन होता है? तो हाइड्रा मुकुलन द्वारा प्रजनन करता है। एक लेंस की शक्ति इसकी किस पर क्या होती है? तो एक लेंस की शक्ति इसकी फोकस दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होती है। परमाणु संख्या ग्यारह वाला तत्व कैसा होगा? तो परमाणु संख्या ग्यारह वाला तत्व एक क्षारीय ऑक्साइड बनाएगा। किसी की प्रकृति में एक मुक्त तत्व के रूप में कभी नहीं पाया जाता है? तो सी ए प्रकृति में मुक, एक मुक्त तत्व के रूप में कभी नहीं पाया जाता है। आइए उन तेईस तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, टंगस्टन तत्व का गलनांक और क्वथनांक कैसा होता है? तो टंगस्टन तत्व का गलनांक और क्वथनांक सबसे उच्च होता है। जब किसी वस्तु को पानी में डुबोया जाता है तो उस पर ऊपरी बल कार्य करता है, इस बल को क्या कहा जाता है? तो जब किसी वस्तु को पानी में डुबोया जाता है वो तो उस पर ऊपरी बल कार्य करता है, इस बल को उत्प्लावक बल कहा जाता है। किसमें एंजियोस्पर्म समूह के पौधों की एक विशेषता है? तो परागकण जो है वो एंजियोस्पर्म पौधों के समूह की एक विशेषता है। किसी वस्तु द्वारा अपनी स्थिति या आकार लेने की वजह से लगने वाली ऊर्जा को क्या कहा जाता है? तो किसी वस्तु द्वारा अपनी स्थिति या आकार लेने की वजह से लगने वाली ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। कलिका द्वारा विकसित नया जीव कौन सा है? तो कलिका द्वारा विकसित नया जीव हाइड्रा है। एक धातु के उस गण गुण को क्या कहा जाता है जिसमें उसकी सतह चमकदार होती है? तो एक धातु के उस गुण को धात्विक चमक कहा जाता है जिसमें उसकी सतह चमकदार होती है। संवेग की अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या है? तो संवेग की अंतर्राष्ट्रीय इकाई के जी मीटर सेकंड की पावर माइनस वन है। प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या है? तो प्रतिरोधकता की एसआई इकाई ओम मीटर है। नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से किसका संश्लेषण प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती? तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से अमोनिया का संश्लेषण प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती है। समूह एक के तत्वों को क्या कहा जाता है? तो समूह एक के तत्वों को क्षारीय धातु कहा जाता है। अणु शब्द के परिचय किसके द्वारा अठारह सौ छियानवे में आसपास कराया गया था? तो अणु शब्द के परिचय विल्हेम ओस्टवाल्ड द्वारा अठारह सौ छियानवे के आसपास कराया गया था। अंतःस्रावी ग्रंथियों को क्या कहा जाता है? तो अंतःस्रावी ग्रंथियों को वाहिनीहीन वाहिनीहीन ग्रंथि भी कहा जाता है। जब कोई वस्तु उत्तल लेंस के एफ वन और ओ के मध्य पर हो तो प्रतिबिंब कहाँ पर कैसा होगा? जब कोई वस्तु उत्तल लेंस के एफ वन और ओ के मध्य पर हो तो प्रतिबिंब अभिवर्धित, आभासी और सीधा होगा।
आइए हम तेईस तारीख के सेकंड शिफ्ट के सवाल देख लेते हैं। सबसे पहला है, कौन सा सबसे प्राचीनतम पौधे हैं और विशेष रूप से पानी में पाए जाते हैं? तो शैवाल यानी एल्गी सबसे प्राचीनतम पौधे हैं और विशेष रूप से पानी में पाए जाते हैं। उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें दो यौगिक आयनों का आदान प्रदान कर नए यौगिक बना, बनाए जाते हैं? तो उस अभिक्रिया को द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं जिसमें दो यौगिक आयनों का आदान प्रदान कर नए यौगिक बनाए जाते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी के किस आवर्त में दो उपधातुएं हैं? तो आधुनिक आवर्त सारणी के चौथे आवर्त में दो उपधातुएं हैं। किसके सिद्धांत द्रव्यमान संरक्षण और निश्चित अनुपात का नियम के लिए एक स्पष्टीकरण प्रदान करता है? तो डाल्टन का परमाणु सिद्धांत जो है वो द्रव्यमान संरक्षण और निश्चित अनुपात का नियम के लिए एक स्पष्टीकरण प्रदान करता है। कौन सी एक आघातवर्धनीयता अधिकतम होती है? तो किस धातु की आघातनीय वर्धिता अधिकतम होती है? तो सोना, जिसका रासायनिक सूत्र है एयू, की आघातवर्धनीयता अधिकतम होती है। कौन सा एक उपकरण है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन करता है? तो इलेक्ट्रिक मोटर एक ऐसा उपकरण है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। यदि कार्य का मान ऋणात्मक हो तो जिस निकाय पर कार्य हो रहा है उसकी ऊर्जा कैसी होगी? तो यदि कार्य का मान ऋणात्मक हो तो उस उस जिस निकाय पर कार्य कर रहा है तो उसकी ऊर्जा ह्रास होगी यानी खर्च होगी। ऊर्जा के चतुर्थ स्तर में समायोजित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होगी? तो ऊर्जा के चतुर्थ स्तर में समायोजित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या बत्तीस होती है। ठोस के अणुओं के बीच आकर्षण बल कैसा होता है? तो ठोस के अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है। यौवनारंभ के दौरान स्वेद ग्रंथियों और वसा ग्रंथियों में स्राव बढ़ता है। इन ग्रंथियों से इस समय किस तत्व, कौन सा तत्व स्रावित होता है? तो यौवनारंभ के दौरान स्वेद ग्रंथियों और वसा ग्रंथियों में स्राव बढ़ता है। इन ग्रंथियों से इस समय स्वेद और तेल तत्व स्रावित होता है। थर्मामीटर में उपयोग की जाने वाली तरल धातु कौन सी है? तो थर्मामीटर में प्रयोग की जाने वाली तरल धातु पारा है। आइए हम तेईस तारीख के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, क्विक सिल्वर किसको कहा जाता है? तो क्विक सिल्वर पारा को कहा जाता है। मनुष्य के शरीर में उपस्थित किसमें केंद्रक नहीं होता है? तो मनुष्य के शरीर में उपस्थित एरिथ्रोसाइट्स कोशिका में केंद्रक नहीं होता है। H two S O four यौगिक में सबसे अधिक क्या होते हैं? तो H two S O four यौगिक में सबसे अधिक अणु होती हैं। किसके दौरान मूल कार्य एक डीएनए कॉपी का निर्माण करना होता है? तो प्रजनन के दौरान मूल कार्य एक डीएनए कॉपी का निर्माण करना होता है। द्रव्यमान और वेग का गुणनफल क्या कहलाता है? तो द्रव्यमान और वेग का गुणनफल संवेग कहलाता है।
घरों, उद्योगों और वाणिज्यिक प्रतिष्ठानों में उपयोग की जाने वाली ऊर्जा को आमतौर पर किसमें दर्शाया जाता है? तो घरों, उद्योगों और वाणिज्यिक प्रतिष्ठानों में उपयोग की जाने वाली ऊर्जा को आमतौर पर किलोवाट घंटा में दर्शाया जाता है। आधुनिक आवर्त सारणी में समूह सत्रह का प्रथम तत्व कौन सा है? तो आधुनिक आवर्त सारणी में समूह सत्रह का प्रथम तत्व फ्लोरीन है। यौगिक C A O C L two का सामान्य नाम क्या है? तो यौगिक C A O C L two का सामान्य नाम ब्लीचिंग पाउडर है। सिलिकॉन हाइड्रोजन के साथ यौगिक बनाता है जिसमें कितने परमाणुओं तत्व की श्रृंखला होती है? तो सिलिकॉन हाइड्रोजन के साथ यौगिक बनाता है जिसमें सात से आठ परमाणुओं की तत्व की संख्या श्रृंखला होती है। प्रत्यावर्ती धारा का आविष्कार किसने किया था? तो प्रत्यावर्ती धारा का आविष्कार निकोला टेस्ला ने किया था। किसका मान छः दशमलव छः सात तीन चार गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर बटे के जी स्क्वायर होता है? तो गुरुत्वाकर्षण नियतांक जो होता है उसका मान जो है वो छः दशमलव छः सात तीन चार गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर बटे किलो स्क्वायर होता है। परमाणु का नाभिक मॉडल पहली बार किसके द्वारा खोजा गया था? तो परमाणु का नाभिक मॉडल पहली बार अर्नेस्ट रदरफोर्ड द्वारा खोजा गया था। किसमें मानव आहार नली का भाग होता है? तो वायु कोशिका मानव आहार नली का भाग होता है, नहीं होता है। आइए हम चौबीस तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, दंत वल्क यानी दंत एनामल किससे बना होता है? तो दंत एनामल जो है कैल्शियम फॉस्फेट से बना होता है। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति किसके कारण होती है? तो पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति गुरुत्व बल के कारण होती है। किसमें प्रत्येक और हर एक वस्तुओं के बीच मौजूद होता है, परंतु इसमें तब तक महसूस नहीं किया जा सकता जब तक कि वस्तुओं का द्रव्यमान बहुत अधिक, जैसे कि ग्रहों में नहीं होता है। तो गुरुत्वाकर्षण बल प्रत्येक और हर एक वस्तुओं के बीच मौजूद होता है, परंतु इसे तब तक महसूस नहीं किया जा सकता जब तक कि वस्तुओं का द्रव्यमान बहुत अधिक, जैसे कि ग्रहों में नहीं होता है। फास्फोरस की परमाणुकता कैसी होती है? तो फास्फोरस की परमाणुकता चतुःपरमाणुक होता है। निकल और क्रोमियम को मिलाने पर क्या प्राप्त होता है? तो निकोल, निकल और क्रोमियम को मिलाने पर स्टेनलेस स्टील प्राप्त होता है। पौधों में लचीलापन प्रदान करने वाले स्थायी ऊतक को क्या कहा जाता है? तो पौधों में लचीलापन प्रदान करने वाले स्थायी ऊतकों को कॉलेनकाइमा कहा जाता है। गतिज ऊर्जा गति के साथ क्या परिवर्तन होता है? तो गतिज ऊर्जा में गति के साथ बढ़ती है। एक भीड़ भाड़ वाली सड़क पर एक बस की गति कैसी, किसका उदाहरण है? तो एक भीड़ भाड़ वाली सड़क पर एक बस की गति असमान गति का एक उदाहरण है। जब प्रयुक्त बल की दिशा और वस्तु के गतिशील होने की दिशा एक दूसरे के लंबवत हो तो क्या नहीं होता? तो जब प्रयुक्त बल की दिशा और वस्तु के गतिशील होने की दिशा एक दूसरे के लंबवत हो तो कोई कार्य नहीं होता।
एक ही समूह में तत्वों के समान क्या पाए जाते हैं? तो एक ही समूह में तत्वों के समान रासायनिक गुण पाए जाते हैं। सरसों को किस फूल के रूप में जाना जाता है? तो सरसों को उभयलिंगी फूल के रूप में जाना जाता है। किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग में नहीं होता है? तो किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग में नहीं होता है? तो किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग पश्चदर्शी दर्पण में नहीं होता है। तो दोस्तों ये हमारे Railway Group D के पूरे सवाल हो चुके हैं और छः दिनों में हमने पूरे ग्रुप डी के जो 2018 के पेपर हुए तो उसमें जी के जी एस के सवाल कर लिए हैं जितने की इस बुक में दिए थे, इस पी डी की बुक में। तो हमारे ग्रुप डी के सवाल पूरे हो गए। अब नेक्स्ट क्लास में हम देखते हैं कुछ और जी के जी एस की प्रैक्टिस के लिए कुछ और नया मटेरियल ढूंढ के लाएंगे। तो जो लोग भी इस जी के जी एस की अलग अलग सीरीज़ से जुड़ना चाहते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Thank you.